दोस्तों, ये दोनों बोर्ड जो class d एम्पलीफायर के हैं, मिस्टर आशीष जाम्भेकर जो कि नागपुर के रहने वाले हैं, उन्होंने मुझे भेज रखा है। तो इसमें प्रॉब्लम ये था कि ये वाला बोर्ड वर्किंग तो है, बिल्कुल सही काम करता है, लेकिन 10 से 15 मिनट चलने के बाद ये आईसी काफ़ी ज़्यादा हीट हो जाती है I R two one one zero और उसके बाद इसका ऑडियो आउटपुट आना बंद हो जाता है। तो इस बोर्ड को ठीक करने के लिए दोस्तों मैंने सबसे पहले इसके कंपोनेंट को रीसोल्डरिंग कर दिया। हालाँकि सोल्डरिंग में कोई दिक्कत नहीं थी, रीसोल्डरिंग कर दिया। उसके बाद में जैसे कि हम स्टार्टिंग में देख सकते हैं इसमें कुछ देर तक आउटपुट आता है, इसका मतलब ये है कि आईसी वगैरह सब वर्किंग कंडीशन में है, लेकिन ये आईसी हीट हो जा रही है। तो उसका रीज़न ये हो सकता है कि इसमें डायोड्स का प्रॉब्लम हो। तो ये डायोड और यहाँ लगे हुए ये डायोड, इन सबको चेक कर लिया गया, यानी कि इनकी रीडिंग भी ठीक आ रही थी ये डायोड। और यहाँ पर जो 5.6 वोल्ट का जो जीनर डायोड है, यहाँ पर एक्चुअली उन्होंने 12 वोल्ट का जीनर डायोड लगा दिया था। तो 12 वोल्ट के जीनर डायोड का पता लगाने के लिए जैसे यहाँ पर हम मेज़रमेंट करते हैं, इस रेजिस्टेंस के बाद यहाँ वोल्टेज मेज़रमेंट कर सकते हैं। तो ग्राउंड के रेफरेंस में एक पिन मल्टीमीटर का ग्राउंड पर रखते हैं और रेजिस्टेंस के इस साइड में तो फुल, इस साइड में तो फुल वोल्टेज आएगा और इस साइड में जीनर डायोड का जो वोल्टेज है 5.6 वोल्ट, तो यहाँ पर उतना ही वोल्टेज आना चाहिए। लेकिन एक्चुअल में 12 वोल्ट का जीनर डायोड लगा हुआ था, ये भी जीनर डायोड था और 12 वोल्ट का, तो इस वजह से यहाँ 12 वोल्ट आ रहे थे और उसी वजह से ये आईसी हीट हो जा रही थी। तो ये प्रॉब्लम की वजह से जो आईसी हीटिंग का प्रॉब्लम था उसके वजह से ये बोर्ड काम नहीं कर रहा था। लेकिन जैसे इसे 5.6 वोल्ट का जेनर डायोड रिप्लेस करके लगाया गया तो ये आईसी काफ़ी देर चलने के बाद भी उतनी ज़्यादा हीट नहीं हो रही, हल्की हीट होती है ये, लेकिन उतनी ज़्यादा हीट नहीं हो रही थी और बोर्ड सही काम कर रहा है। अब रही बात दूसरा बोर्ड, तो ये जो सेकेंड बोर्ड है इसमें प्रॉब्लम ये है कि ये काम नहीं करता। तो इसे अभी मैं सप्लाई पर लगाया हूँ, तो इसे चालू करके देखते हैं। तो जैसे हम इसे ऑन करते हैं और यहाँ पर देखिए बायस वोल्टेज के लिए 12 वोल्ट अलग से देने हैं, तो उसका ये कनेक्टर है, तो ये कनेक्टर को हम यहाँ लगा देंगे। इस तरीके से इसमें कुछ प्रॉब्लम आने लगती है। जैसे इसे पावर सप्लाई से फिर ऑन करते हैं तो इस तरीके सीरीज लैम्प फुल ग्लो होता है, यानी कि ये पूरा शॉर्ट सर्किट में जा रहा है। तो इसके लिए अच्छा, इसमें शायद आईसी में से स्मोक भी निकल रहा है, तो इस आईसी का कुछ प्रॉब्लम हो चुका है। तो ये आईसी ख़राब होने का क्या रीज़न है वो उसे हम देखेंगे अभी। तो दोस्तों इस बोर्ड को पावर सप्लाई देते हैं तो ये आईसी से स्मोक निकल रहा है, तो अभी चेक करने के लिए हम इस आईसी को बाहर निकाल लेते हैं ताकि अननेसेसरी कुछ शॉर्ट सर्किट्स ना हो। तो ये आईसी को निकालने के बाद हम इसे फिर से पावर सप्लाई से कनेक्ट करेंगे और वोल्टेज यहाँ पर हम देख लेंगे। तो यहाँ वोल्टेज मेज़रमेंट आप देख पाएंगे। ग्राउंड, ये ग्राउंड की पिन है और यहाँ पर अभी इसे मैंने 30 वोल्ट डीसी दे रखा है और यहाँ पर देखते हैं तो प्लस माइनस सप्लाई अवेलेबल है एक्चुअली। दोस्तों अब हम यहाँ पर जो जीनर डायोड लगे हुए हैं ये देख लेना है ये 5.6 वोल्ट है या नहीं। तो विथ ग्राउंड के रेफरेंस में इस रेजिस्टेंस के इस पार में हमें 5.6 वोल्ट मिलना चाहिए। तो एक बार फिर से पावर सप्लाई ऑन करते हैं, एक पिन हम ग्राउंड पर लगाएंगे और इस साइड में देख लेंगे तो देखिए यहाँ पर 5.6 वोल्ट है और इस रेजिस्टेंस के इस तरफ भी 5.6 वोल्ट है, तो यानी कि जीनर का प्रॉब्लम नहीं है। तो दोस्तों इस बोर्ड में अगर आपको कोई भी आईसी रिमूव करना है या लगाना है तो इसका जो पावर सप्लाई है उसको पहले आपको शॉर्ट सर्किट कर लेना चाहिए, यानी कि इसके अंदर जो भी पावर है उसे ज़ीरो कर लेना चाहिए, क्योंकि कैपेसिटर चार्ज रहते हैं और चार्ज वोल्टेज से ही कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ सकता है। तो जो भी है सारा चार्ज कैपेसिटर पावर सप्लाई का सारा चार्ज हमें डिस्चार्ज कर लेना चाहिए, उसके बाद ही किसी आईसी पे वर्क करना है। तो दोस्तों इसमें आईसी के ख़राब होने का कोई रीज़न नहीं रहता है कि हो सकता है कभी भी आईसी फॉल्टी आ सकती है या कुछ समय बाद चलते चलते ही कुछ ख़राबी आ सकती है, क्योंकि ये स्विचिंग एम्पलीफायर है उसमें स्विचिंग सर्ज के वजह से भी कभी-कभी प्रॉब्लम आ जाती है। तो दोस्तों अभी यहाँ पर हमें सबसे पहले तो किसी दूसरे बोर्ड में यहाँ पर लगी हुई आईसीयू को किसी दूसरे बोर्ड में ट्रांसफ़र करके आपको देख लेना चाहिए कि आईसी वर्किंग में है या नहीं। अगर आईसी वर्किंग में है तो यहाँ पर लगे हुए जो बाकी कंपोनेंट है इसमें ख़राब होने वाले कंपोनेंट्स में देखिए ये जो डायोड्स होते हैं इनका ही ज़्यादा प्रॉब्लम आता है, बाकी जो पैसिव कंपोनेंट्स है तो दोस्तों यहाँ पर जो रेजिस्टेंस और कैपेसिटर है इनके ख़राब होने का चांस बेहद कम होता है। और यहाँ जो एलईडी इस्तेमाल की जाती है जनरली ब्लू कलर में रेकमेंड की जाती है कि इसे ब्लू कलर में लगाया जाना चाहिए। यहाँ पर दूसरे कलर की एलईडी लगी हुई है, फिर भी ये बोर्ड काम करता है। जैसे कि ये सेकेंड वाला बोर्ड मैंने जो टेस्ट किया तो ये तो काम ही कर रहा है, इसमें हालांकि ग्रीन एलईडी लगी है। रही बात जो डायोड्स हैं उनकी रीडिंग किस तरीके से आना चाहिए, तो अगर आपके पास कोई वर्किंग बोर्ड है, सेम मॉडल का अगर कोई वर्किंग बोर्ड है तो उसको ऑफ कंडीशन यानी कि उसके सारे कनेक्शन निकाल लेने के बाद में तो वो किस तरीके से रीडिंग आती है वो हमें नोट कर लेना चाहिए। हम उसी के रेफरेंस से इसको ठीक कर रहे हैं। तो दोस्तों ये वाला बोर्ड, इसमें कोई कनेक्शन नहीं लगे हैं, तो यहाँ पर हम डायोड की रीडिंग कंटिन्यूटी में देख लेंगे।
इसको इस तरीके से रख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये वाला जो डायोड है, अगर पॉजिटिव प्रॉड इधर है, निगेटिव इधर है, तो हमें 440 430 के करीब रीडिंग मिल रही है। इसको रिटर्न करते हैं, यानी ब्लैक प्रॉड इधर रखते हैं, रेड इधर रखते हैं। तो यहाँ पर हमें कोई रीडिंग नहीं मिल रही है, बिल्कुल ज़ीरो रीडिंग है, ठीक है। और इस डायोड में ये वाला जो डायोड है इस रेजिस्टेंस के साथ पैरेलल में होता है, तो यहाँ पर 100 ओम की रीडिंग मिलती है, तो ये भी ठीक है। यानी कि रेजिस्टेंस कहीं ओपन तो नहीं, ये भी पता चल जाता है। यहाँ पर भी 100 ओम की रीडिंग मिल रही है, देखिए यहाँ पर भी 100 ओम्स रीडिंग मिल रहा है। इसके बाद ये डायोड है, इसके भी इस तरफ पॉजिटिव प्रॉड और इस तरफ निगेटिव, तो 548 का रीडिंग है। और इस तरफ पलटा के देखते हैं तो धीरे धीरे बढ़ती चली जाती है रीडिंग, यानी कि इन्फिनाइट, मतलब इसमें भी कोई रीडिंग नहीं आती है। तो ये भी इस तरीके से ये डायोड का हमें मालूम चल गया, यानी कि इस डायोड में एक साइड में 460 और दूसरे साइड में ओपन सर्किट दिखाता है। इसके बाद यहाँ पर ये ये वाले जो डायोड्स हैं, ये स्पीकर लाइन और पावर सप्लाई के बीच में लगे हुए होते हैं, यानी कि फ्री व्हीलिंग डायोड है। अगर ये ख़राब होंगे तो इमीडिएट ये जल जाएंगे। तो देखिए इसकी रीडिंग देखते हैं तो ये 396 आ रहा है और इसको पलटाते हैं तो प्रॉड पलटाने पर धीरे धीरे रीडिंग मतलब इन्फिनाइट हो जाती है। यहाँ पर भी उसी तरीके से रीडिंग आएगी, धीरे धीरे बढ़ के हाँ इन्फिनाइट रीडिंग, और यहाँ इस तरीके से प्रॉड पलटते हैं तो 394 या 400 के आसपास है। अब इस बोर्ड में भी सारे कनेक्शन मतलब पावर सप्लाई के निकाल लेते हैं ताकि डायोड की रीडिंग लेने में हमें हेल्प हो। दोस्तों कनेक्शन निकाल लेने के बाद में इस बात को इंश्योर करना है, पॉजिटिव और निगेटिव को आप शॉर्ट करके एक बार देख लीजिए, यानी कि कोई इसमें चार्ज नहीं होना चाहिए कैपेसिटर के अंदर, ताकि हमें रीडिंग में कोई परेशानी ना हो। अब यहाँ पर रीडिंग लेंगे तो इस जगह में इस तरीके से 1435 36, यानी कि इस तरीके से रीडिंग आ रही है, और एक साइड से 400, एक साइड से रीडिंग ठीक है, लेकिन दूसरी तरफ से जहां हमें इन्फिनाइट मिलना चाहिए था, देखिए यहाँ पर हमें चौदह सौ बत्तीस यानी one thousand four hundred thirty five के करीब रीडिंग मिल रही है। तो ये डायोड कहीं ना कहीं इसमें प्रॉब्लम है, क्योंकि हमने जो ओके वाला सर्किट देखा था उसमें यहाँ पर इन्फिनाइट यानी कोई रीडिंग नहीं मिल रही थी, लेकिन यहाँ पर ये रीडिंग है। दूसरे डायोड देख लेते हैं, इसमें हम एक साइड से देख रहे थे तो 300 400 के आसपास मिल रही थी। हाँ 525 ठीक है। और जब इसको प्रॉड चेंज कर रहे थे तो यहाँ पर इन्फिनाइट रीडिंग मिल रही थी। ठीक है, ये इस तरीके से हो गया, सही है। यहाँ पर 100 ओम मिल रही थी, ये तो रेजिस्टेंस पैरेलल में है इसीलिए 100 ओम है, ये भी ठीक है रेजिस्टेंस। और इसके बाद यहाँ पर ये जो डायोड है इस पर भी हमें, ये तो ख़राब, एक्चुअली ये डायोड अगर ख़राब होते हैं तो ये खुद ही फट जाएँगे क्योंकि पावर सप्लाई के इसमें लगे हुए हैं, तो इन, इनके ख़राब होने का चांस नहीं होता है। देखिए इसमें भी इन्फिनाइट है 350, और इधर साइड में भी हमने जो देखा था धीरे धीरे रीडिंग किस तरीके से, ये इन्फिनाइट रीडिंग। तो हमें ये केवल ये वाला ही जो डायोड है इसमें एक साइड में जो 1400 रीडिंग मिल रहा है जो कि इन्फिनाइट मिलना चाहिए, एक ये डाउटफुल है, तो इसको निकालेंगे, फिर दूसरी आईसी लगा के इस बोर्ड को टेस्ट करेंगे। हाथ को कंपोनेंट का एक लेग इस तरह से पकड़िए और दूसरा इस तरीके से, यानी कि हाथ को दूसरा लेग टच नहीं होना चाहिए, तब आपको करेक्ट रीडिंग मिलेगी। दोस्तों यहाँ पर हमें जो रीडिंग मिल रही थी बोर्ड में वही रीडिंग मिल रही है, और जब डायोड को पलटते हैं तो 426 ये ठीक है। तो इस ये हाई स्विचिंग डायोड होते हैं, तो इसमें अगर दूसरे साइड से रीडिंग मिल रही तो इसमें यानी कि लीकेज है, तो इनको रिप्लेस कर सकते हैं, दूसरा लगाएंगे। तो वहाँ लगाने के लिए दोस्तों यहाँ पर ये आ, कोई दूसरा डायोड ले रखा है मैंने, यूएफ सीरीज़ का है। तो वहाँ पर M U R M U R one sixty करके डायोड की ज़रूरत है, लेकिन वो तो अवेलेबल नहीं है। तो ये यू एफ सीरीज़ का डायोड है, तो यू एफ सीरीज़ का कोई भी डायोड लगा सकते हैं। ये भी हाई हाई स्पीड डायोड है, हाई फ्रीक्वेंसी पे वर्क करता है। तो इसकी रीडिंग देखते हैं। तो देखिए ये रिवर्स बायस में कोई रीडिंग नहीं है, और फॉरवर्ड बायस में फॉरवर्ड बायस में वही 400 के आसपास रीडिंग मिल रही है, थोड़ा ये हाँ 400, और रिवर्स बायस में हमें कोई रीडिंग नहीं मिल रही है। तो इसको लगाया जा सकता है। अब दोस्तों बोर्ड में आईसी वापस लगा लेते हैं, पावर सप्लाई जोड़ देते हैं, ये स्पीकर वायर यहाँ लगा देंगे। तो इसके साथ यहाँ बायस वोल्टेज भी लगाना होता है 12 वोल्ट, तो उसको भी लगा लेते हैं। ये 12 वोल्ट है बायस वोल्टेज, तो इसकी भी क्वालिटी देख के लगाना ज़रूरी है।
यहाँ एलईडी चालू नहीं हुई है। अच्छा इसमें अभी पूरा फुल शॉर्ट सर्किट है, सीरीज लैंप पूरा फुल ग्लो हो रहा है, यानी कि इस आईसी में प्रॉब्लम है। हम दूसरी आईसी लगाएंगे। उस आईसी को लगाने के पहले एक बार ये भी देखना ज़रूरी कि मॉसफेट कहीं शॉर्ट तो नहीं है, तो इस आईसी को फिर से निकालना पड़ेगा। इसके बाद हम मॉसफेट को भी देख लेंगे वो शॉर्ट तो नहीं है, क्योंकि यहाँ मॉसफेट शॉर्ट होने से, मतलब आईसी अगर शॉर्ट होती है तो मॉसफेट के भी शॉर्ट होने के फुल चांसेस होते हैं। ठीक है, अभी रीडिंग तो कुछ मिल रही है। गेट से जनरली शॉर्ट हो जाता है मॉसफेट, तो ये दोनों पैरेलल में होते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब ये यहाँ से देख लेते हैं इसका, ये गेट से यहाँ पर कोई शॉर्टिंग नहीं है, इस गेट से भी नहीं है। अब ये गेट पिन है, यहाँ से भी कोई शॉर्टिंग नहीं है, ये गेट पिन है, यहाँ से भी कोई शॉर्टिंग नहीं है। तो ओवरऑल मतलब आईसी में ही प्रॉब्लम है। तो अब आईसी दूसरी लगाना है तो उसके पहले इसमें जो भी पावर सप्लाई है उसको आप शॉर्ट कर लीजिए किसी तार के ज़रिए, क्योंकि अगर इसमें कोई चार्ज रहेगा आईसी लगाते समय कोई प्रॉब्लम ना हो जाए। तो यहाँ पर एक दूसरी आईसी ले रखी है मैंने, ये भी I R two one one zero है, इसको लगाते हैं। बायस वोल्टेज वापस से लगाएंगे। अब फिर से एक बार ऑन करके देखते हैं। अभी ये एलईडी ऑन होगी। ये मेन पावर सप्लाई को लगाने के बाद ये एलईडी ऑन होती है और बायस वोल्टेज हम देते हैं यहाँ पर। तो देखते हैं अभी क्या होता है। ब्लूटूथ सिग्नल जोड़ रखा है,
Power on.
हम्म, अभी ये चल पड़ा है। म्यूज़िक प्ले करके देख लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर ये आईसी रिप्लेस कर दिए हैं, उसके बाद ये बोर्ड वर्क कर रहा है, केवल म्यूज़िक प्ले करना है। ये तो ओके ही है, इसको साइड में करते हैं। तो ये सेटअप है कुछ इस तरीके का, देख सकते हैं आप, मैं दूर से दिखा देता हूँ। इस तरीके का सेटअप लगा हुआ है। हम्म, ये एक लकड़ी का स्टैंड है, इसके ऊपर हाँ मोबाइल रख के यहाँ से शूट करते हैं, यानी कि कोई स्टैंड का यूज़ नहीं करता हूँ, इसके ऊपर मोबाइल रेस्ट हो जाता है और वीडियो शूट होता है।
ये कुछ इस तरीके से मोबाइल यहाँ इसके ऊपर रख देते हैं, यहाँ से प्ले करते हैं और ये नीचे का हिस्सा जो है, यहाँ पर जो भी वर्क हो रहा है ये मोबाइल में शूट हो जाता है। स्पीकर यहाँ है, तो चलिए इसमें म्यूज़िक प्ले करने की बात हो रही थी तो यहाँ पर ब्लूटूथ से कुछ कनेक्ट कर लेते हैं। तो चलिए दोस्तों ऑन करते हैं। ये बायस वोल्टेज इस पर आ जाएगा और यहाँ से ये सप्लाई इस पर आ जाएगी। इसमें वॉल्यूम अप कर लेते हैं यहाँ से। ये ब्लूटूथ मॉड्यूल है, यहाँ पर बैटरी लगा हुआ है और ये वॉल्यूम कंट्रोल। इस तरीके से बोर्ड काम कर रहा है। दोस्तों अभी कॉपीराइट का इशू आ जाएगा, इसीलिए नॉन कॉपीराइट सॉन्ग चलाते हैं। दोस्तों इस बोर्ड की साउंड क्वालिटी की अगर बात की जाए तो साउंड क्वालिटी काफ़ी बेहतर है और लो फ्रीक्वेंसी का रिस्पॉन्स इसका काफ़ी ज़्यादा बेहतर मिलता है। और इसमें जो भी वर्क होता है, यानी कि जो भी class d का जो मेन मॉड्यूल है, ये ये वाला जो पार्ट है इंडक्टर, इसके ऊपर इसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा डिपेंड है। अगर इस इंडक्टर के डिज़ाइन को चेंज किया जाए तो आपका amplifier mid range, low frequency range या हाई फ्रीक्वेंसी रेंज को अलग-अलग तरीके से सपोर्ट कर सकता है। जो भी कुछ है इस इंडक्टर कॉइल के डिज़ाइन के ऊपर है। और अगर इस, इस बोर्ड का अगर ये जो कोर, इसके अंदर जो मटेरियल है कोर, अगर ये कोर कभी सैचुरेट हो जाता है यानी कि ये हीट होता है, तो इसका मतलब ये होता है कि जो आउटपुट मतलब इसके अंदर जो मैग्नेटिज्म जो बन रहा है वो सैचुरेशन की कंडीशन में आ रहा है और मैग्नेटिज्म के बाद जो भी पावर इसको मिल रहा है वो हीट में कन्वर्ट हो रहा है। मतलब ये है कि अगर ये कोर हीट करने लग जाए तो ये सैचुरेशन में जा रही है, उसके बाद ये मॉसफेट को भी ख़राब कर सकती है। तो इसलिए इस कोर की क्वालिटी पे बहुत कुछ डिपेंड है। और यहाँ अलग से जो 12 वोल्ट बायस वोल्टेज देना होता है तो इसे आप 500 मिली एम्पियर यानी कि 0.5 एम्पियर या 1 एम्पियर के बीच में इस्तेमाल करें। ज़्यादा एम्पियर का ना लगाएं क्योंकि इसका करंट रिक्वायरमेंट कम ही होता है। और बाकी इसमें कंपोनेंट अगर आईसी को आप डायरेक्टली बोर्ड में सोल्डरिंग करते हैं तो ज़्यादा बेहतर है, लेकिन ख़राब होने के बाद उसको निकालना थोड़ा मुश्किल हो जाता है।
दोस्तों, अगर इस बोर्ड को हम रीडिज़ाइन कर लेते हैं तो ये हमारे काफ़ी काम आ सकता है, यानी कि इसको अगर छोटा बना दिया जाए और यहाँ इतनी बड़ी इंडक्टर कॉइल की जगह अगर छोटी कॉइल लगाया जाए, जैसे कि हमें 100 वाट का पावर लेना है तो इसे व्हीकल में इस्तेमाल किया जा सकता है, यानी कि गाड़ियों में लगने वाले एम्पलीफायर में ये अच्छी तरीके से इस्तेमाल हो सकता है। उसका फ़ायदा ये हुआ कि इसका जो पावर कंजप्शन है, यानी कि इफ़िशियंसी ज़्यादा होती है तो अननेसेसरी पावर लॉस नहीं होता, हीट में लॉस नहीं होता है। और गाड़ियों में लगाने से मतलब आप गाड़ी को स्टैंड बाय मतलब खड़ी करके, गाड़ी इंजन ऑफ है, आप उस समय इसको म्यूज़िक बजाते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बैटरी के ड्रेन होने का जो रेट है वो कम रहेगा। जबकि क्लास ए बी एम्पलीफायर में अगर आप गाड़ी को बंद करेंगे, इंजन इंजन अगर उसका बंद है और आप टोटली बैटरी पर class A B amplifier high sound पर चलाते हैं तो बैटरी को बहुत जल्दी ड्रेन कर देता है। लेकिन इसमें ये बेनिफिट है कि इसका बैटरी का ड्रेन का रेट जो होता है काफ़ी कम हो जाता है। तो दोस्तों ये बोर्ड का रिपेयरिंग वीडियो यहीं पे आज ख़त्म करते हैं। और और इसके सर्किट डायग्राम का एक्सप्लेनेशन मैंने ऑलरेडी कर दिया था, लेकिन एक बार फिर से मैं इसका सर्किट डायग्राम लेके आऊँगा, क्योंकि class d पर अगर हम जितना ज़्यादा स्टडी करेंगे तो स्टडी बढ़ते बढ़ते वो सब्जेक्ट आपको काफ़ी आसान लगने लगता है। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching and have a nice day.